माराथा आरक्षन की मांग के बीच उप मुखे मंत्री देवेंद्रा फडनवीज और अजित पवार ने सेम एकनाश शिंदे से मुलाकात की है दोनों को उनके आवाज से बहार निकलते देखा गया क्या बन गई है बात देखते रिपोर्ट अंदर की बात में माहराथा के उप मुखे मंत्री अजित पवार और देवेंद्रा फडनवीज ने मुखे मंत्री एकनाश शिंदे से मुलाकात की पवार और फडनवीज को मुखे मंत्री शिंदे के आवाज से बहार निकलते देखा गया यहां दाटक सिक्षा और नौकरियों में महराथा समुदाय के लिए आरक्षन की मांग को लेकर राजे में चल रहे विरूप दर्शन के बीच आयोजित की गई थी हाला कि महरास्टर सरकार ने जालना में प्रदर्शन कार्योप लाठी चार्ज के लिए माफी जारी कर दी है लेकिन विपक्ष इस मुद्दे पर शिंदे की इस्तिफे की मांग को लेकर सरकार पर दबाओ बना रहे है उपमुखे मंत्री देवेंद्र फड़नवीज ने कहा पूलिस वरा लाठी चार्ज सही नहीं था मैं सरकार की उड़ से माफी मांग रहा हूँ सीम ने कहा कि जो भी इससे लिए जिम्मेदार है उनके खिलाफ कारिवाही की जाएगी मराठा आरक्षण और प्रदर्शन कारियों पर लाठी चार्ड के मुद्धे पर चर्चा के लिए मराठा आरक्षण पर महारास्टर केविनेट उपन समिती की बैठक हुई बैठक में शिंदे और दोन उपमुखे मंत्री पवार और फड़नवीज मौजूद थे जालना में मराठाओ के लिए आरक्षण के मांग कर रहे प्रदर्शन कारियों और पूलिस की बीच जड़प हो गए थी पूलिस ने प्रदर्शन कारियों को तीतर बितर करने के लिए लाठी चार्ड किया था विरो डिपोट जी एस टीवी